पिट शौचालय के लाभ। जैसा कि हम सब जानते हैं, खुले में शौच करना स्वास्थ्य के लिए अत्यंत नुकसानदायक है। लगभग अस्सी प्रतिशत बीमारियों की जड़ हमारे आसपास मौजूद गंदगी है। एक इंसान के मल में लगभग एक करोड़ से अधिक वायरस होते हैं जो मक्खी मच्छर के द्वारा मनुष्यों के शरीर में प्रवेश कर उसमें बीमारी फैलाते हैं। दरअसल आमतौर पर हमारे शौचालय से निकला मल नदी नालों में जाकर मिल जाता है, फिर यही मल बहते पानी से होते हुए वापस हम तक पहुंचकर हमें बीमार बनाता है। इसलिए अगर बीमारियों से बचना है तो जीवन में तीन मंत्रों का पालन जरूर करें। उत्तम गुणवत्ता वाले सेप्टिक टैंक बनवाएं। तीन साल में एक बार सेप्टिक टैंक साफ करवाएं। ओवरफ्लो से बचने के लिए लाइसेंस्ड ऑपरेटर को बुलाएं। इस बात को सुनिश्चित करें कि मल को ट्रीटमेंट प्लांट ही ले जाया जा रहा है। गंदगी से होने वाली बीमारियों से बचने के लिए जरूरी है कि twin pit pour flush water seal toilet यानी दो गड्ढों और पानी उड़ेल कर मल निस्तारण वाली जल अवरोध प्रणाली पर आधारित शौचालयों का निर्माण करवाया जाए। चलिए आपको पिट टॉयलेट के बारे में विस्तार से समझाते हैं। पिट टॉयलेट में दो गड्ढे होते हैं जिनका बारी बारी से इस्तेमाल किया जाता है। दोनों गड्ढों को एक और जंक्शन चैम्बर से जोड़ दिया जाता है। गड्ढे की दीवारों में हनीकॉम्ब यानी मधुमक्खी के छत्ते के आकार में ईंटों से चिनाई होती है। गड्ढे के तले पर पलस्तर नहीं किया जाता। तला मिट्टी का ही बना होता है। शौचालय का इस्तेमाल करने वालों की संख्या को देखते हुए गड्ढे का आकार तय किया जाता है। आमतौर पर हर गड्ढे की क्षमता तीन से चार साल की होती है। जब गड्ढा भर जाता है तो जंक्शन चेंबर से उसे बंद कर दूसरे गड्ढे को चालू कर दिया जाता है। पिट शौचालय के फायदे: मानव मल का उसी स्थान पर स्थायी रूप से निपटारा, पानी की बचत, जैविक खाद बनाने में उपयोगी, कम जगह में शौचालय निर्माण, कम पैसों में शौचालय निर्माण, आसान अपग्रेड, सरल रखरखाव।
बता दें कि पिट शौचालय में उपयोग होने वाले पैन का ढलान पच्चीस से उनतीस डिग्री के बीच होता है। आमतौर पर ये चीनी मिट्टी के बने होते हैं, जो देखने में तो अच्छे लगते हैं, साथ ही इन्हें साफ करना भी आसान होता है। इस शौचालय में पायदान होते हैं। पायदान का सबसे ऊपरी हिस्सा जमीन के स्तर से कुछ ऊंचा होता है। गड्ढों को ढकने के लिए आर सी सी के स्लैब का इस्तेमाल किया जाता है। गड्ढों के लिए उपयुक्त स्थान। हालांकि पिट शौचालय के लिए गड्ढों का निर्माण कहीं भी हो सकता है, पर फिर भी इसके लिए सबसे उपयुक्त स्थान वो माना गया है जहां दोनों गड्ढे समरूपता के साथ शौचालय के पीछे बनाए जा सकें। निकास पाइप की आवश्यकता नहीं। गड्ढे वाले पिट शौचालय के लिए वेंट पाइपलाइन यानी कि निकास पाइप की आवश्यकता नहीं होती। गड्ढे में बनी गैसें मधुमक्खी के छत्ते की संरचना वाले ढांचे के जरिए मिट्टी में मिल जाती हैं। ध्यान रहे कि मात्र शौचालय बनवा देना ही सरकार का लक्ष्य नहीं है। स्वच्छ भारत अभियान की कोशिश एक ऐसे भारत के निर्माण की है जो कचरे और गंदगी से मुक्त हो। इसलिए खुले में शौच मुक्त गांवों की श्रेणी में उन्हीं गांवों को रखा गया है जो खुले में शौच मुक्त स्थिति को स्थायी रूप से बनाए रखने में सक्षम हैं। पिट शौचालय का उपयोग करें, स्वच्छता के रंग जीवन में भरें।